जैजै स्री राम अवद पुरी सम प्रियनई सोवो यह प्रसंग जाने को को जनम होमी मम पुरी सुहावने उत्तर दिसिवा सर्चु पावने जिस अवद पुरी का एहसास कराने के लिए पांच सताब्दियों की इस बहुप्रतिक सित्थी को हम सब को 135 करोड भारत वास्यों को और पुरी दुनिया के अंदर भारत के प्रति भारत के सनातन धर्मावलंबियों के प्रति सुवेच्छा का भाव रखने वाले उन सभी नाकरिकों और महानुभावों किन भावनाओं को मूर्त रूप देने का स्रे और याउसर जिस महापुरुस के कारणाज हम सब को प्राप्त हुआ है भारत के यससी प्रधान मंत्री आधनिये नरेंद्र मोधी जे उत्तर प्रदेश के मान्य राज्यपाल शिमती आनंदी वेन पटेल जे हमारे विचार परिवार के परमुक रास्तिय स्यम सिवक संग के सरसंग चालक सरदेव डॉक्टर मोहन राव भागवाजी सिर्राम जनभूमी तीर्थ छेत्र नियास के अध्यक्स पोज्य महंत निर्थ गोपाल दाज्जी महराज देश के विभिन पंथ और संपरदायों के आज के सकारेकरम पस्तित पोज संत गाण आचारे गाण धर्माचारे गाण सिर्राम जनभूमी तीर्थ छेत्र नियास के सभी पदादिकारी गाण विचार परिवार समेट देश और दुनिया के कोने कोने में इस पूरे कारेकरम का साकसाथ अन्भूति करने वाले सभी मर्यादा प्रसुत्तम भगवान सिर्राम के सभी भक्तगान और तीर्थ छेत्र नियास के महासच्यों सिर्चंपद राई जी मैं आधनिये प्रधान मंत्री जी का मर्यादा प्रसुत्तम भगवान सिर्राम के इस पावन धरापर पाँच सताद्य की इस बहुँ प्रतिक्सित लंबे संघर्स और साधना की सिद्धी की स्पनती के उसर पर भोई पूजन और कारे सुभारंब के इस उसर पर उत्तरप्रदेश की इस धराधाम पर साथ पवित्र पुरियों में से एक अवद पुरी मैं हिरदे से अविनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ पांसो वर्सों का एक लंबा बड़ा और कड़ा संघर्स साधना लेकिन भारत के लोगतांत्रिक मुल्यों भारत की नयपालिका और भारत की कारेपालिका की ताकत सांति पूर्ण धंसे लोगतांत्रिक पद्दति से और संबिदान संबत तरीके से समस्याओं का समाधान कैसे हो सकता है आदनिया प्रधान मंत्री जी के नित्रत्व में भारत ने दुनिया के सभी ताकतों को इस बात का एसास कराया है और यह दिन हम सब को पूरे भारत वास्यों को इस सुब घड़ी का एसास कराने के लिए क्योंकि इस घड़ी की प्रतिक्सा में हम सब की कई पीड़ियां चली गई पूजसंतों ने अनेक महापुरसों ने अनेक बिरंगनाओं ने अपना बहिजदान दिया और वे एक ही तमन्ना लेकर के कि अपनी आँखों के सामने ब्रमांड नायक मरियारदा पुरसोत्तम भगवान सीर राम के भब्य मंदिर के निर्मान के कारे को हम अपने आँखों के सामने देख सकें लेकिन संगहर से चलता रहा साधना चलती रही अनवरत ये कारेकरम चलते रहे लेकिन लोगतांत्रिक मुल्य और आदर्सों की रक्सा करते वे सम्विधान सम्मत तरीके से सांतिपूंड तरीके से इसका समाधान का मार्ग निकल सकता है आदर्णिय प्रधान मंत्री जी की सुजबूच और दूर दर्स्ता के कारण आज पूरे भारतवासियों को या गारव की छच्छान का आउसास होने का आउसर प्राप्त हुआ है मैं इसलिए उनका आज की सौसर पर हिर्दै से अविनंद्रन करता हूँ उनका हिर्दै से सागत करता हूँ भाईो बेनो हम सब गौरवानित हैं इस बात को लेकर के कि आवद्रपुरी के बारे में जो सपना हम सब ने देखा है मुझे लगता है कि उस बात का इसास तीन वर्स पहले उत्तर प्रदेश की इस अवद्पुरी में दिपावली का आउसर अवद्पुरी के साथ जुड़ सके अयोध्या के साथ जुड़ सके और उस कारिकरम को उस रूप में जोडने के लिए जो कारिकरम प्रारम हुआ था आज उस कारिकरम की सिद्ध के रूप में आदणिया प्रदान मंत्री जी के करकमलों से इस अवसर पर सिराम जनभुमे के भव्य और दिब्य मंदिर के निर्मान कारे के भूई पूजन और कारिकरम का यह पवित्र पल भी हम सब को देखने का उसर प्राप्त हुआ है यह कार्य सिराम जनभुमी तीर्थ छेत्र न्यास मंदिर निर्मान का करेगा लेकिन अवद पूरी को दुनिया के सबसे बैभव साली और सबसे संब्रद साली नगरी के रूप में भारतिक विकास की दिस से सांस्कृतिक परंप्रा को छोड़े बनाए रखते हुए आगे वढ़ाने के संकल्प के लिए हम सब प्रतिबद्द है और प्रतिबद्दता तब भी आपने देखिये होगी जब रामेंड सर्किट के नाम पर आधने प्रधान मंत्री जी ने देश के उस सरधा को सम्मान देने का कारे किया स्वदेश दर्सन के नाम पर यहां के घाटों के सुन्दरी करण के कारे को आगे वढ़ाने का कारे हुआ और राम कथा के साथ साथ अन्य तमाम प्रकार की गत्विदियां यहां पर चलती भी दिखाई दी और आज उसकी एक महर्तपूर्ण कड़ी के रूप में हम बहुत प्रतिक्सित इस तिथी के उसर पर अधनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से अविनन्दन और सागत करते हैं हम सब के लिए आज का ये दिन अत्यंत भावनात्मक दिन है यहां हमारे लिए उमंग और उत्सा का दिन भी है और हम सब के लिए इस ले विए दिन अत्यंत महत्तपूर्ण है कि यहाँ पर आज हमारे विचार परिवार के परमुक रास्तिय स्यमसिवक संके आधनिय सरसंग चालक डॉक्टर मोहनराव भागवजी की उपस्तिती भी आज हम सब को उनका सानत्य भी प्राप्त हो रहा है मैं उनका अवद्पूरी की इस धर्ती पर हिर्दे से स्वागत करता हूँ और विनंदन करता हूँ मैं सोसर पर अपने सभी उन पूज्य धर्माचारियों पूज्य संतों का भी हिर्दे से स्वागत और विनंदन करता हूँ जो आज उत्तरब्रदेश किस धर्ती पर इस संपूर्ण कारिक्रम में साक्सी बन रहे हैं मैं उन सभी पूज्य संतों और महानुभाओं का भी हिर्दे से स्वागत और विनंदन करता हूं जिनकी प्रत्यक्स अनभूती हम लोग यहां पर करतो रहे हैं लेकिन वे प्रत्यक्स रूप से यहां पर इस कारिक्रम में सेवागी नहीं बन पा रहे हैं क्योंकि बैस्विक महामारी करोना के खिलाब जो लड़ाई देश की चल लई है उस लड़ाई में हम सब ने उस प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए जो गाइड लाइन भारत सरकार ने जारी की है उसके तहती सीमित संख्या में अतितियों का आमंतन हो सकता था और उसका पालन करते वे भी हमें इस एथियासिक तिधी को देश और दुनिया के सामने प्रस्तुत करना है इस भाव के साथ मैं उन सभी महानुभाओं का हिर्दे से स्वागत करता हूँ उन सब को किसी न किसी रूप में हम आने वाले कारिक्रमों में सेभागी बनाने का आयोजन आने वाले समय में इन वर्सों में करेंगे कि उनकी उपस्तिती प्रत्यक्स अनभूती अयोद गया में हो सके और उनकी प्रत्यक्स अनभूती के माध्यम से या कारिकरम अवद पुरी को जो गारों मिलना चाहिए इस गारों को हम आगे वढ़ा सकें हम सब के लिए आज काई दिन इसले भी महत्वपून है एक कारिकरम केवल मंदिर निर्मान के कारिकरम का सुबारंब ही नहीं एक उस भारत को एक दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का भी एक अउसर है जिसे आज से छे वर्स पहले आदनिये प्रधान मंत्री जी ने राम राज्य की उस अवधाना को चरितार्त करने के लिए आगे वढ़ाया था जिसमें किसी के साथ ना जाती के नाम पर ना छेत्र के नाम पर ना भासा के नाम पर कोई भेदभाव नहीं और सबका साथ सबके विकास की भावना को चरितार्त करते वे जिस कारिकरम को 6 वर से पहले आगे बढ़ाया था भगवान राम का ये भग्व और दिव्य मंदिर भगवान राम की यस और कीर्थी के इन रूप भारत की यस और कीर्थी को भी देश और दुनिया के अंदर इसी रूप में आगे बढ़ाने का कारे करेगा इस विश्वास के साथ मैं एक बार फिर से आज की सौसर पर आदने प्रधान मंत्री जी का राज्टी सुयम से वक्संके सरसंगर चालग जी का अपने सभी मानने अतितियों का पूझे धर्माचार्यों का संतगणों का सभी महानुभाओं का उत्तरप्रदेश की सधर्थी पार अवद्पूरी की सधर्थी पार हिरदे से अविनंदन करता हूँ स्वागर्थ करता हूँ जैजेश स्री राम